श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, आज श्री पंडित प्रदीप मिश्रा जी की ओम शिव महापुराण कथा जो कि सागर मध्य प्रदेश में हो रही है, इसका पांचवा दिन था। दोस्तों, पांचवें दिन की कथा में श्री पंडित प्रदीप मिश्रा जी ने एक उपाय का जिक्र किया है और इसी उपाय को श्री पंडित प्रदीप मिश्रा जी अपने सागर मध्य प्रदेश के ओम शिव महापुराण कथा के हर दिन इस उपाय का जिक्र कर रहे हैं, क्योंकि यह उपाय इतना असरदार है और लोगों के पत्र भी इस उपाय से जुड़े हुए आ रहे हैं। तो दोस्तों, अगर आप लोगों के शरीर में भी आपको कोई समस्या है, कोई दिक्कत है या कोई बड़ी बीमारी है, जैसे कि कैंसर हो गया, बीपी हो गई, शुगर हो गई, थायराइड हो गया, इस तरीके की अगर आपको बीमारी घेर कर रखी हो, देखो जिसको बीमारी होती है उसको पता लगता है कि कितना दुख होता है। अगर आपको भी किसी भी प्रकार का कष्ट आपके शरीर में है, कोई बड़ी बीमारी है, तो दोस्तों आपको रुद्राक्ष के जल का जो है यहाँ पर सेवन ज़रूर करना चाहिए। अब बहुत सारे लोग ये भी सोचते होंगे कि भाई हम तो पीते हैं, हमें तो कुछ नहीं होता, वो क्यों नहीं होता, उसका जो है यहाँ पर बात आज श्री पंडित प्रदीप मिश्रा जी ने बताई है। देखिए, एक रुद्राक्ष अगर सिद्ध होगा तो उसका जो असर होगा वो बहुत ज़्यादा होगा। अगर वो रुद्राक्ष सिद्ध नहीं होगा या नकली होगा तो उसका कोई असर ही नहीं होगा, उपाय का आपको कोई फल ही नहीं मिलेगा। इसलिए पहले ये सुनिश्चित कर लें कि आप जिस रुद्राक्ष का जल पी रहे हैं वो रुद्राक्ष सिद्ध है या नहीं है, वो रुद्राक्ष असली है या नहीं है। सबसे अच्छी बात और सबसे सही बात यह है कि आप कुबेरेश्वर धाम गए होंगे या आप वहाँ से जो है कोई रुद्राक्ष लाए होंगे तो वो रुद्राक्ष आप बिल्कुल दिल से मान सकते हैं कि वो रुद्राक्ष बिल्कुल सौ प्रतिशत सिद्ध है, वो भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से पूरा सिद्ध है। अगर उस रुद्राक्ष के जल अगर आप लोग पीते हैं तो उसको पीते आपकी बड़ी से बड़ी बीमारी भी होगी तो वो ठीक हो जाएगी, ठीक है। पर अगर आप लोग कोई भी ऐसा रुद्राक्ष लाकर उसका जल पियेंगे तो शायद उससे आपको कोई असर ना मिले या आपका रुद्राक्ष नकली होगा तो उससे भी आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। अगर आपका रुद्राक्ष सिद्ध है तो वही आपको उसके फ़र्क ज़रूर पड़ेगा। इसलिए जब भी रुद्राक्ष वितरण चालू होगा और आपने अभी तक रुद्राक्ष नहीं लिया है तो ज़रूर सीहोर जाकर रुद्राक्ष लाइएगा और उस रुद्राक्ष का पानी आप लोग ज़रूर पीजिएगा जिसको भी बीमारी हो। करना क्या रहता है इसमें, आपको रात में जो है आपको किसी भी एक तांबे के पात्र में जल भरना रहता है। तांबे के पात्र में जल भरने के बाद इस सिद्ध रुद्राक्ष को उस जल के अंदर डाल देना होता है और रात भर रख और रात भर इस जल को रखे रहने देना होता है उसी रुद्राक्ष को अंदर जल के अंदर डाल के, ठीक है। उसके बाद सुबह जैसे ही होती है, सुबह उठकर ही उस रुद्राक्ष के जल का आपको सेवन करना होता है। कैसे करना होता है, एक साथ नहीं करना होता है, पूरे दिन भर में आपको दो दो चम्मच करके या तीन तीन चम्मच करके जो है उस जल का सेवन करना चाहिए। रुद्राक्ष आप लोग बाहर निकाल सकते हैं, फिर उस कटोरी का जो जल है वो आप लोग दो दो चम्मच करके तीन तीन चम्मच करके दिन भर में आपको तीन से चार बार उसका सेवन करना चाहिए। इससे निश्चित ही आपकी जो भी बीमारी होगी वो ठीक हो जाएगी। और अगर आपको कोई बीमारी नहीं है, आप अपने शरीर के स्वस्थता के लिए अगर इस काम को करते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं, आपका शरीर ज़रूर स्वस्थ रहेगा, ठीक है। आप कर ज़रूर सकते हैं, करके ज़रूर देखिएगा, आपको निश्चित ही इससे फल देखने को मिलेगा। कोई भी समस्या आती है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के आप लोग हमारी वेबसाइट भोलेनाथ भक्ति डॉट कॉम का भी सहारा ले सकते हैं। कोई भी समस्या आती है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। ओम नमः शिवाय, जय भोले बाबा, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।